सब्सक्राइब करिए HiFi STUDY चैनल को, बेल आइकन को प्रेस कीजिए लेटेस्ट वीडियो अपडेट सबसे पहले पाने के लिए।
स्टार्ट करते हैं आपके डीएलएड 3rd सेमेस्टर की साइंस के कुछ महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्न जो अक्सर करके परीक्षा में आपके पूछे जाते हैं। तो पहला आपका हो गया, एक्सरे का आविष्कार किया, आ है आपका मार्कोनी ने, बी है ऑटो हॉर्न ने, सी यानी कि सा एडिसन ने, दा है विलियम रॉन्टजन ने। जल्दी जल्दी बताइए, पहले आप लोग बताइए जल्दी कमेंट में क्या हो जाएगा, आ, ब, सा या दा, क्या हो जाएगा? तो यहाँ पे आपका हो जाएगा विलियम रॉन्टजन ने। क्या हो जाएगा? विलियम रॉन्टजन। दूसरा, निम्नलिखित यातायात के साधनों में कौन सा विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी की देन है? निम्नलिखित यातायात के साधनों में कौन सा विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी की देन है? तो आ ऑप्शन है बैलगाड़ी। बैलगाड़ी में भाई गाड़ी तो इस विज्ञान के द्वारा बनाई जा सकती है जो पीछे लगती है, लेकिन बैल थोड़े ना। अब बी है क्या होगी? साइकिल, सी घोड़ा गाड़ी, दा क्या आपका हो गया? ऊँट। तो इसमें कौन सा हो जाएगा आपका? बा, पूर्ण रूप से जो इंसानों द्वारा बनाई जा सकती है, ठीक है, विज्ञान की मदद से। तीसरा आपका क्या है? एजुसेट क्या है? एजुसेट क्या है जल्दी से बताइए भाई। तीन नंबर, आ है आपका शैक्षिक कार्यक्रम, बा है शैक्षिक उपग्रह, सा है शैक्षिक सीमित, दा है इनमें से कोई नहीं। कौन सा हो जाएगा? थर्ड नंबर में जल्दी से देखिए एजुसेट क्या है, क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन हो जाएगा बा। क्या हो जाएगा? शैक्षिक उपग्रह। क्या हो जाएगा? शैक्षिक उपग्रह। चार नंबर, कृषि उपज में आशातीत वृद्धि को क्या कहते हैं? जल्दी बताइए, बहुत सा आस-, आसान क्वेश्चन है। कृषि उपज में आशातीत वृद्धि को देखिए, श्वेत क्रांति क्या हो गई आपकी? श्वेत का अर्थ होता है सफ़ेद। सफ़ेद क्या चीज़ होती है? दूध होता है आपका, तो जो दूध से क्रांति आएगी उसे कहेंगे श्वेत क्रांति। और बी हरित, जैसे कि नाम से ही पता है खेत कैसे होते हैं आपके, हरियाली होते हैं भाई, हरे भरे होते हैं पेड़ पौधे, है ना, तो बी हो जाएगा क्या? हरित क्रांति। कृषि उपज में आशातीत वृद्धि को क्या कहेंगे? हरित क्रांति, ठीक है। पांचवा नंबर, ईंधन के आधुनिक रूप। ईंधन के आधुनिक रूप क्या हो जाएगा? आ है आपका मिट्टी का तेल, बी है आपका एलपीजी, सी है लकड़ी और डी है उपरोक्त सभी। क्या हो जाएगा? तो इसमें सभी चीज़ों का उपयोग आजकल हम लोग कर रहे हैं, तो डी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? डी। आगे छः नंबर, मनोरंजन के साधन हैं। तो मनोरंजन के कौन-कौन से साधन हैं, किस किस से आप लोग मनोरंजन प्राप्त कर रहे हैं आजकल? जल्दी जल्दी बताइए। आ ऑप्शन है आपका कंप्यूटर, बा है वीडियो गेम, सा है टेलीविज़न और दा में है उपरोक्त सभी। तो भाई कंप्यूटर पे भी गेम खेल लेते हो ना, और वीडियो गेम में तो गेम खेलते ही हो, टेलीविज़न में भी डांस वगैरह देखते हैं, सीरियल देखते हैं, मूवीज़ देखते हैं ना, तो आपका क्या हो जाएगा? दा नंबर, एकदम सरल सरल है ना। सात नंबर, द्रव को वाष्प में बदलने की क्रिया, द्रव को वाष्प में बदलने की क्रिया क्या हो जाएगी आपकी? आ है ऊर्ध्वापातन, बा है वाष्पन, सा है संघनन, द है इनमें से कोई नहीं। वाष्प और ये बा नंबर वाष्पन, नाम से ही पता चल रहा है ना, क्या हो जाएगा? वाष्पन। ठीक है, अब आगे आठ नंबर आपका है ऊर्ध्वापातन का उपयुक्त उदाहरण। ऊर्ध्वापातन का उपयुक्त उदाहरण क्या हो जाएगा? ऊर्ध्वापातन का उपयुक्त उदाहरण आ नंबर है नौसादर, ब है कपूर, स है हीरा और द है आपका आ और ब दोनों। जल्दी जल्दी बताइए कमेंट में, जल्दी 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 जल्दी। तो आपका हो जाएगा, क्या हो जाएगा आठ नंबर में? सभी लोग देखिए जल्दी जल्दी, इतनी देर तो लगनी ही नहीं चाहिए। तो आपका हो जाएगा द, आ और ब दोनों, नौसादर और कपूर। ऊर्ध्वापातन क्या होता है? जब किसी चीज़ को हम गर्म करते हैं और सीधा वो वाष्प में बदल जाता है। कपूर देखिए जलाएंगे तो तुरंत तुरंत मतलब डायरेक्ट उसमें ये देखने को नहीं मिलेगा कि देखिए ख़त्म हो रहा है, तुरंत मतलब किसी अन्य फॉर्म में बदलने से पहले डायरेक्ट वाष्पीकरण हो जाएगा। ठीक है, उसकी मात्रा में बहुत कमी आ जाएगी और ख़त्म हो जाएगा धीरे धीरे, तो इसे कहते हैं ऊर्ध्वापातन। नौ नंबर, जलवाष्प का द्रव में बदल जाना कहलाता है। जलवाष्प का द्रव में बदल जाना कहलाता है। अ नंबर है आपका गलनांक, बा है वाष्पन, सा है संघनन और द है इनमें से कोई नहीं। तो क्या हो जाएगा? देखिए वर्षा की जो बूंदें होती हैं, पहले जो तालाबों में पानी भरा जाता है, समुद्रों में, ये वाष्पन की क्रिया के द्वारा ऊपर जाता है, मतलब ऊपर उठता है, उसके बाद वहाँ पे छोटी छोटी बूंदों के रूप में परिवर्तित हो जाता है जल वाष्प। तो उसके बाद बारिश होती है। तो जो वाष्प के रूप में पहले उठेगा सूर्य के प्रकाश में गर्मी के कारण, फिर उसके बाद छोटी छोटी बूंदों का निर्माण करेगा, फिर बारिश होगी ना। तो यहाँ पे बात किसकी कर की जा रही है क्वेश्चन में? जल वाष्प की, मतलब जल वाष्प का द्रव में बदल जाना, जो ऊपर से बारिश होगी भाई बूंदें तो बनेंगी ना, तो क्या हो जाएगा इसमें नौ नंबर में संघनित, मतलब वाष्प का पास आएंगी, तो जब पास आएंगी तब बहुत से छोटे छोटे मॉलिक्यूल यानी कि कण आपस में जुड़ेंगे और बूंदों का निर्माण करेंगे, तो उस क्रिया को कहेंगे संघनन। क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन स सही हो जाएगा। ठीक है, दस नंबर, दाब का मात्रक है, आ है न्यूटन मीटर, बा है किलोमीटर और सा है आपका जूल और दा है न्यूटन मीटर स्क्वायर। जल्दी जल्दी बताइए भाई, दस नंबर में दाब का मात्रक है, तो यहाँ पे हो जाएगा दा, जो जो जितने लोग बता रहे हैं सही बता रहे हैं भाई, न्यूटन मीटर स्क्वायर, न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर। ग्यारह नंबर, समुद्री तल पर दाब मापी के पारे में ऊंचाई होती है। समुद्री तल पर दाब मापी के पारे में ऊंचाई होती है। आ है साठ सेंटीमीटर, बा है छिहत्तर सेंटीमीटर और सा है आपका छियानवे सेंटीमीटर और दा है सौ सेंटीमीटर। बताइए ग्यारह नंबर क्वेश्चन, यहाँ ध्यान से देखिए, समुद्री तल पर दाब मापी के पारे की ऊंचाई होती है तो आपका हो जाएगा द ग्यारह नंबर में क्या हो जाएगा, जल्दी जल्दी बताइए, पढ़े हैं कि नहीं पहले कभी? समुद्री तल पर दाब मापी के पारे की ऊंचाई तो आपका हो जाएगा छिहत्तर सेंटीमीटर। क्या हो जाएगा? छिहत्तर सेंटीमीटर आपका राइट आंसर। जितने लोग भाई बता रहे हैं छिहत्तर सेंटीमीटर सही है, और जो अलग अलग बता रहे हैं वो बताते रहे, इसे एग्जाम में बताएंगे। बारह नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा पेशी बल का उदाहरण नहीं है? पेशीय बल जिनमें हम हमारी मसल्स यानी कि हाथ, हमारी पेशियों पेशियों का कार्य हो, ठीक है, पेशियों का बल लगे हाथ का मतलब या बॉडी के किसी पार्ट का, जब जब खिंचाव होगा किसी चीज़ में बल लगाएंगे तो उसे ही पेशीय बल कहेंगे। तो आ कुली द्वारा हाथ, ठेला द्वारा बोझा ढोना, तो इन सब में देखो कुली द्वारा हाथ से, ठेला द्वारा हाथ का उपयोग हो रहा है ना, हाथ शरीर का उपयोग। और बा में सेब से पेड़ गिरना, इसमें किसी का यूज नहीं हो रहा है ना कि वही हाथ लगा रहा है ना कुछ गिर रहा है, सेब पेड़ से अपने आप गिर रहा है। और सा क्या है, बच्चे द्वारा साइकिल चलाना, तो जब बच्चे द्वारा साइकिल चलाई जाएगी भाई तो उसको पैरों से बल लगेगा ना। और दा से बच्चे द्वारा कुएं से पानी खींचना, फिर खींच रहा है पानी तो हाथ से ही खींचेगा। तो पेशी बल किसमें किसमें लग रहा है? आ में लग रहा है, दा में लग रहा है और सा में लग रहा है। किसमें नहीं लग रहा है? तो बा में नहीं लग रहा है। तो क्वेश्चन क्या कह रहा था, निम्नलिखित में से कौन सा पेशी बल का उदाहरण नहीं है? तो क्या है, बा आपका हो जाएगा ऑप्शन सही भाई। तेरह नंबर, निम्नलिखित में से मशीन कौन सा कार्य नहीं नहीं करती है? तो मशीन मशीन कौन सा कार्य नहीं करती पहले देखेंगे। आ हो जाएगा हमारे कार्य को सुविधाजनक बनाना। भाई कोई मशीन है, मशीन हम इसीलिए बनाते हैं कि हमारे कार्य को जल्दी निपटा दें, ठीक है, थोड़ी सुविधा हो जाए, हेल्प मिल जाए उससे। और बा क्या है, हमें कम बल लगाकर बोझा बोझ उठाने योग्य बनाना, बा भी नहीं होगा। यथार्थ भाप लेने योग्य बनाना। और दा क्या है, हमारे कार्य को शीघ्र करने में। तो आ, बा और दा ये तीनों तीनों तो होंगे ही नहीं। क्यों नहीं होंगे? क्योंकि मशीनों का उपयोग हम इसीलिए करते हैं कि भाई हमारा कार्य सुविधाजनक हो जाए और ताकत कम लगे और शीघ्र हो जाए। तो सा नंबर आपका हो जाएगा क्या, राइट आंसर। चौदह, पत्ती में पाए जाने वाले रंध्र कहाँ स्थित होते हैं? आ है आपका निचली सतह पर, बा है ऊपरी सतह पर, सा है डंठल पर, दा है पर्णाधार पर। चौदह नंबर क्वेश्चन देखिए, जल्दी से जवाब दीजिए भाई, पत्ती में पाए जाने वाले रंध्र कहाँ स्थित होते हैं? जो लोग भाई आ बता रहे हैं, आ निचली सतह पर, सही बता रहे हैं। अब आगे बढ़ते हैं। पंद्रह, पौधों में मूल रोम किस अंग में पाया जाता है? पौधों में मूल रोम किस अंग में पाया जाता है? पंद्रह नंबर देखिए, पौधों में मूल रोम किस अंग में पाया जाता है? आ है आपका तना में, जड़ में, सा है आपका पत्तों में और दा है पुष्प में। किसमें हो जाएगा मूल रोम?
देखिए भाई जो जड़ होती है हमारी, देखिए पहले तो करेक्ट आंसर आपका है जड़ में, ठीक है। तो पंद्रह नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, पौधों में मूल रोम किस अंग में पाए जाते हैं? तो बा आपका राइट हो जाएगा जड़ में। तो देखिए जो आपके पेड़ की जड़ देखे होंगे आप लोग सभी, जैसे ये हो गई आपकी एक जड़, ठीक है, और इसमें से देखे होंगे कई जड़ें निकली रहती हैं, जड़ जड़ से भी कई जड़ें निकली रहती होंगी और फिर इसमें से निकली रही होंगी। हम्म, इस तरह की संरचना देखी होंगी कभी, अगर पेड़ छोटा पौधा उखाड़े होंगे कभी तो देखे होंगे, तो यही जो जड़ से भी जड़ निकले थे ये यही होते हैं मूल रोम, है ना। तो ये कहाँ पाए जाएंगे, तने में तो पाए नहीं जाएंगे, तो किस में पाएंगे, जड़ में। सोलह नंबर, पुष्प का नर भाग निम्न में से कौन सा है? आ नंबर पुंकेसर, बा स्त्री केसर, सा है दलपुंज और दा है बाहदल। सोलह नंबर बताइए आंसर, गलत नहीं होना चाहिए, बहुत पढ़ चुके हैं, बचपन से पढ़ते आ रहे होंगे। हम्म, कौन क्या हो जाएगा? आ क्या हो जाएगा भाई? पुंकेसर, पुष्प का नर भाग पुंकेसर। आगे सत्रह, एल्कीन का उदाहरण। सत्रह नंबर जल्दी जल्दी बताइए। आ है आपका एथेन का, बा है मीथेन का, सा है एथिलीन का, या दा है इनमें से कोई नहीं। कौन सा हो जाएगा? सत्रह नंबर, सत्रह नंबर एल्कीन का उदाहरण क्या है, जल्दी जल्दी बताइए। तो आपका हो जाएगा सा नंबर एथिलीन। एल्कीन किसका उदाहरण है? एथिलीन का, ठीक है। आगे चलते हैं अट्ठारह नंबर, कार्बनिक यौगिक में पाया जाता है। जाहिर सी बात है भाई, कार्बनिक यौगिक है तो इसमें पाया जाएगा कार्बन, आगे देखना ही नहीं था तुम लोगों को। हम्म, कार्बन, कार्बनिक यौगिक है तो भाई कार्बन ही पाया जाएगा, उसमें जिंक नहीं पाया जाएगा, ना लेड पाया जाएगा, ना क्लोरीन पाई जाएगी, क्या पाया जाएगा? कार्बन। एल्काइन का उपयुक्त उदाहरण है, तो उन्नीस नंबर पे आते हैं हम लोग। एल्काइन का उपयुक्त उदाहरण है, आ है मीथेन, बा है एथेन, सा है एसिटिलीन और दा है इनमें से कोई नहीं। जल्दी से बताइए आप लोग उन्नीस नंबर, उन्नीस नंबर भाई भाई उन्नीस नंबर मीथेन होगा कि एथेन होगा या एसिटिलीन होगा या एसिटिलीन, इनमें से कोई नहीं होगा, जल्दी बताइए। तो जो लोग भाई आ बता रहे हैं एकदम सही बता रहे हैं, मीथेन होगा। क्या होगा? मीथेन हो जाएगा यहाँ पे। बीस नंबर क्वेश्चन आपका कह रहा है खमीर का उपयोग होता है। बीस नंबर क्वेश्चन, खमीर का उपयोग होता है, खमीर बोले तो ईस्ट, है ना। तो इसमें क्या क्या पढ़ाया आपको, ये लेसन में तो पढ़ाया गया था ईस्ट का उपयोग, है ना, खमीर का उपयोग होता है औषध निर्माण में, या बी अल्कोहल बनाने में, या सी बेकिंग पाउडर उद्योग में, या दा उपयुक्त सभी। तो खमीर को देखिए क्या क्या कहते थे, ब्रेकर्स ईस्ट कहते थे, यानी कि ब्रेकर्स ईस्ट आपको बताया गया था, जो बेकरी में जितने भी सामान बनेंगे, केक केक हुआ कुछ भी हुआ, उसमें सब में यूज होता था, ठीक है। तो बेकरी में बेकिंग पाउडर का भी उपयोग होता है, ठीक है, तो ये भी हो जाएगा आपका। औषधि निर्माण में तो ईस्ट से भाई औषधि भी प्राप्त होती थी हम लोगों को। और इसके इसको और क्या कहते थे ईस्ट को, या या खमीर को और क्या कहते थे, ब्रीवर्स ईस्ट कहते थे ना, जिससे बियर बियर इंडस्ट्रीज़ को क्या कहते हैं, ब्रीवर्स। तो वहाँ पे बियर में क्या पड़ी होती है, अल्कोहल। बियर में अल्कोहल की मात्रा कितने परसेंट होती है, आठ परसेंट, है ना। तो अल्कोहल बनाने बनाने में भी उपयोग करते हैं। तो इस तरह से क्या हो जाएगा इसका, बीस नंबर में क्या हो जाएगा, द उपयुक्त सभी, क्योंकि भाई सभी चीज़ पाई जा रही हैं। खमीर का उपयोग होता है, औषध निर्माण में भी होता है, बेकिंग पाउडर उद्योग में भी होता है, अल्कोहल में भी हो रहा है, तो द नंबर आपका सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, इक्कीस नंबर, भोजन संरक्षण की उपयुक्त विधि है। तो भोजन संरक्षण की उपयुक्त विधि आ है आपका आसवन विधि, बा है वाष्पन विधि और सा है निर्जलीकरण विधि, दा है पाश्चर विधि। भोजन संरक्षण की उपयुक्त विधि है, जल्दी से बताइए भाई। इक्कीस नंबर क्वेश्चन, इक्कीस नंबर क्वेश्चन आपकी क्या हो जाएगी, भोजन संरक्षित करने की मूल मुख्य विधियों में से एक है। तो मुख्य विधि देखिए, हर घर में भाई फ्रिज है, ठीक है, उसमें ठंडा करने के लिए हम भोजन को संरक्षित कर करने के लिए रखते हैं, ठीक है। और शीत का क्या अर्थ है भाई, शीत ऋतु जानते हैं ना, ठंडी वाली ऋतु, तो वही क्या हो जाएगा आपका सी नंबर ऑप्शन, शीतलन विधि, है ना। और कौन पाश्चर विधि बता रहा था भाई, भोजन संरक्षित करने की मुख्य विधियों में शीतलन विधि ना। तेईस नंबर आते हैं आप लोग जल्दी से। खान एवं खनिज अधिनियम पारित हुआ था, खान एवं खनिज अधिनियम पारित हुआ था। आ है आपका उन्नीस सौ सैंतालीस, बा है उन्नीस सौ अड़तालीस, सा है उन्नीस सौ पचास और दा है आपका उन्नीस सौ बावन। तेईस नंबर जल्दी जल्दी बताइए, कोई गेस कीजिए। इसमें तो भाई बहुत बहुत लगभग लोग तुक्का ही लगा रहे हैं, पत्ता है पत्ता है। तेईस नंबर, हम्म तेईस नंबर आपका हो जाएगा बा, उन्नीस सौ अड़तालीस में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, चौबीस नंबर, अभ्रक का उपयोग किया जाता है। अभ्रक का उपयोग किया जाता है, आ है आपका कपड़ा उद्योग में, बा है रासायनिक उर्वरक उद्योग में, सा है आपका विद्युत उपयोग उद्योग में और दा है चीनी मिलों में। किसमें हो जाएगा, आ, ब, सा या दा। चौबीस नंबर देखिए, अभ्रक का उपयोग किया जाता है, तो आपका इसमें सबसे राइट आंसर क्या हो जाएगा, सा नंबर, विद्युत उपयोग में। भाई विद्युत उपयोग जो बता रहे हैं वही लोग सही हैं। पच्चीस नंबर, वे पदार्थ जिन पर पड़ने वाले आंशिक रूप से निर्गत होता है कहलाते हैं। वे पदार्थ जिन पर पड़ने वाला आंशिक रूप से निर्गत होता है। देखिए क्वेश्चन की बैंड बजा दी, पूरा क्वेश्चन ही नहीं दिया। वे पदार्थ जिन पर पड़ने वाला आंशिक रूप से निर्गत होता है कहलाते हैं। मैं भी कंफ्यूज हो गया था अभी। यहाँ पे हो जाएगा भाई प्रकाश, क्वेश्चन पूरा नहीं है। वे पदार्थ जिन पर पड़ने वाला प्रकाश आंशिक रूप से निर्गत होता है, इसलिए मैं बोल दे रहा हूँ। तो वे फिर से एक बार, वे पदार्थ जिन पर पड़ने वाला, इसके बाद लिखा जाएगा यहाँ पे प्रकाश, क्वेश्चन गलत है, राइट कर लीजिएगा आप लोग। वे पदार्थ जिन पर पड़ने वाला प्रकाश आंशिक रूप से निर्गत होता है कहलाते हैं। तो अपारदर्शक भाई क्या होता है, जो अगर प्रकाश पड़ेगा तो वो बिल्कुल नहीं पार कर पाएगा किसी चीज़ पे, जैसे लकड़ी हो गई, है ना। और बा क्या है, अल्प पारदर्शक, वो ऐसे पदार्थ मतलब ऐसा जब प्रकाश पड़ेगा तो हल्का हल्का एकदम प्रकाश दूसरी तरफ भी निकल जाएगा। जैसे अगर कागज़ होगी या पॉलीथीन होगी तो मतलब जितना जितना प्रकाश पड़ेगा पूरा तो नहीं जाएगा, लेकिन कुछ मात्रा उसकी चली जाएगी। और पारदर्शक में तो भाई पूरा पूरा चला जाएगा ना, जैसे कांच हो गया आपका। द प्रदीप्त, ये प्रदीप्त और अप्रदीप्त वस्तुएं पड़े होंगे भाई। प्रदीप्त वस्तुएं वे वस्तुएं होती हैं जिनमें प्रकाश होता है, जैसे सूर्य हो गया आपका, बल्ब हो गया, है ना, ये ये बल्ब, मोमबत्ती, ये वस्तुएं इनमें प्रकाश प्रकाश होता है भाई जलाने पर, और जिनमें नहीं होता वे अप्रदीप्त वस्तुएं कहलाती हैं। तो ये तो मैटर ही अलग हो गया। ठीक है, क्वेश्चन पे आते हैं। तो क्वेश्चन क्या कहता है, वे पदार्थ जिन पर पड़ने वाला प्रकाश, यहाँ पे प्रकाश होगा, आंशिक रूप से निर्गत होता है, मतलब कम पार कर पाता है किरणें उसकी, तो क्या हो जाएगा, ब अल्प पारदर्शक। ठीक है, छब्बीस नंबर, किस प्रकाश स्रोत से उपछाया नहीं बनती है? किस प्रकाश स्रोत से उपछाया नहीं बनती है? आ है आपका सूर्य, बा है बिंदु प्रकाश स्रोत। आ क्या हो गया, सूर्य, बा है बिंदु प्रकाश स्रोत, और सा है सभी प्रकाश स्रोत, या दा है इनमें से कोई नहीं। लगाइए तुक्का जल्दी जल्दी, किस प्रकाश स्रोत से उपछाया नहीं बनती है? अगर याद होगा या कब पढ़े होंगे अपने मन से तब तो लगा पाएंगे, नहीं तो तुक्का ही लगाएंगे ना। देखिए तो इसमें क्या हो जाएगा, किस प्रकाश स्रोत से उपछाया नहीं बनती? आ सूर्य, बा बिंदु प्रकाश स्रोत, सा सभी प्रकाश स्रोत, या दा इनमें से कोई नहीं। पहले तो मैं एक चीज़ बता देता हूँ, उपछाया देखिए सूर्य है, जब सूर्य का प्रकाश या मोमबत्ती या टॉर्च कोई भी होगा, जब एक तरफ से प्रकाश आएगा दूसरी तरफ से उसकी मतलब प्रकाश का फैलाव होगा, तो कोई वस्तु होगी तो उसकी उपछाया बनेगी। तो इसमें किस में नहीं बनेगी? सभी प्रकाश स्रोत लगभग, जैसे मोमबत्ती हो गई, आपका टॉर्च हो गया, सूर्य हो गया, आपने देखा ही होगा जब प्रकाश पड़ता है तो किसी वस्तु पर तो उसकी छाया यानी उपछाया, परछाई जिसको कहते हैं, वो भी बनती है। और किसमें नहीं बनती है? तो आपका हो जाएगा भाई बिंदु प्रकाश स्रोत। बिंदु प्रकाश स्रोत एकदम राइट आंसर है। बिंदु प्रकाश स्रोत का उपयोग कहाँ करते हैं? देखिए बिल्डिंगों को सजाने में करते हैं, और बहुत सी चीज़ों में आप क्लब गए होंगे, डांस वांस किया होगा, या एक लाइन में हम सीधा सा बताएं भाई तो वही जो लेजर टार्च आपने कभी देखी होगी, लेजर टार्च किसने लोग, कितने लोगों ने देखी है? बहुत लोगों ने तो खूब जलाई भी होगी, है ना। तो लेजर टार्च जो होती हैं या लेजर लाइटें जितनी भी होती हैं, यही समझ लीजिए आप बिंदु प्रकाश स्रोत एक लाइन में, वरना कंफ्यूज हो जाएंगे, है तो बहुत बड़ा, लेकिन बिंदु प्रकाश स्रोत। तो ये लेजर आप इतना समझिए, जैसे लेजर टॉर्च मतलब इनकी किरणों का विस्तार नहीं होता, फैलाव नहीं होता, तो इसकी परछाई भी नहीं बनती है। ठीक है, ये जब चलती है ना तो एक सीधी रेखा में चलती हैं। ठीक है, लेजर टॉर्च जलाया होगा ना आप, आप लोगों ने देखा होगा, एक सीधी रेखा में चलती है। डिस्को लाइट हो गई तो एक मतलब सीधी सीधी रेखा में होती है और फैलाव कम होता है, हम्म, किरण किरण के रूप में एकदम सीधी चलती है। तो वही है बिंदु प्रकाश स्रोत आपका राइट आंसर। छब्बीस में किस प्रकाश स्रोत से उपछाया नहीं बनती है? तो बिंदु प्रकाश स्रोत। ठीक है, सत्ताईस आपका है, पृथ्वी पर उपछाया से होकर जब चंद्रमा गुजरता है तब होता है, बताइए भाई। सत्ताईस नंबर, पृथ्वी पर उपछाया से होकर जब चंद्रमा गुजरता है तब होता है। तो देखिए ये हो गया आपका, मान लेते हैं सन हो गया, ये हो गई आपकी पृथ्वी। भाई पृथ्वी तो लंब किस तरह बन रही है, हंसना मत तुम लोग। और सी ये हो गया आपका चंद्रमा, सी से चंद्रमा, ये एस है आपका सूर्य और बीच में पृथ्वी है। तो इसकी उपछाया पड़ रही है चंद्रमा पर, ठीक है। अब चंद्रमा का एक आपने सुना होगा, चंद्रमा अपने प्रकाश से नहीं सूर्य के प्रकाश से चमकता है, ठीक है। तो जब सूर्य का प्रकाश ही नहीं पड़ेगा, सूर्य सारा प्रकाश पृथ्वी ले लेगी जब ये क्रिया होगी, और पृथ्वी की सारी छाया इस पर चंद्रमा पर पड़ रही है, तो जब चंद्रमा तक प्रकाश पहुंच नहीं पाए पाएगा तो चंद्रमा दिखेगा ही नहीं, तब क्या हो जाएगा, चंद्र ग्रहण। क्या हो जाएगा, चंद्र ग्रहण। सत्ताईस नंबर, पृथ्वी पर उपछाया से होकर जब चंद्रमा गुजरता है तब होता है आ सूर्य ग्रहण, बा चंद्र ग्रहण, श आ और बा दोनों या दा इनमें से कोई नहीं। सत्ताईस नंबर में देखिए अब भी कुछ लोग गलत बता रहे हैं। सत्ताईस नंबर क्या, बा चंद्र ग्रहण, चंद्र ग्रहण। अट्ठाईस नंबर, निम्न में से मलेरिया के रोगाणु का वाहक कौन है? <laughs> ये भी क्वेश्चन कुछ लोग गलत करेंगे, पास में होते तो थप्पड़ पड़ते, अब दूर है भाई कुछ भी बोलो कुछ भी नहीं होगा। अट्ठाईस नंबर, निम्न में से मलेरिया रोगाणु वाहक कौन है? घरेलू मक्खी, बा टिड्डा, सा तितली या दा मच्छर। मतलब क्या बताएं, एकदम बेदम वाला है। निम्न में से मलेरिया का रोगाणु वाहक कौन सा है? मच्छर। मच्छर हो जाएगा, मच्छरों से बच के रहिए, गर्मी आ गई भाई साहब, मलेरिया वलेरिया से बच के रहिए। और <laughs> देखिए कोरोना वायरस फिर से पकड़ रहा है अपनी रफ्तार, थोड़ा सा सब लोग संभल के रहिए। मिलते हैं।